नमस्कार दोस्तों स्वागत तियाब शभीका आपके अपनी चैनल और यह दोस्तों आज किस वीडियो में हम आउसत निकालना सिखेंगे जिन दोस्तों आउसत जिसको इंगलिस में कहते हैं average यानि इस वीडियो में हम average निकालना सिखेंगे जूकि काफ़ी students की कमेंट आ रहे थी कि सर अवसत निकालना सिखा देजिए तो इस वीडियो में आपको बेसिक से एकदम जीरू लेवल से आवसत निकालना सिखाएंगे तो यह वीडियो काफी इंपोर्टेंट इस वीडियो को अंतर तक जरूर देखिएगा तो यहां पर हमने लिख रखा है निकालना है और सिखाएंगे फर्मॉला किया है असान तरीका किया है इस वीडियो में जान रहे हैं देखिए और यहां पर फर्मॉला वसको देख लीजिए यहां पर लिखेंगे हम ओसत बराबर फर्मूला क्या होता है देखिए अंको का योग और दिवाइड़ बाई यहां पर अंको का शंक्या यह होता है हमारा फर्मूला अब देखिए इस फर्मूला पर यहां पर जो भी नंबर से उसको बैठा देज़े कैसे बठाएंगे देखिए हमारा और सत बराबर क्या है अंको का योग तो ओंक कौन कौन से है चार है तीन है साथ है दो है पांच है तीन है इसका योग करना है योग मतलब समझ रहना योग म सबसे पहले अंको का योग है उपर में तो अंको का योग यानि सबको जोड़ देंगे तो चार प्लस तीन प्लस साथ उसके पाद है दो प्लस पांच प्लस तीन इतना काम कर देना है और बटा में क्या लिखना है अंको की संखिया तो यह बटा देंगे अंको की संखिया कित कि यह आपको गाई दिया और जो जोिया तो क्योंते के यहां पर की हैं यहां पर चाहकश संख्या करेंऊ करके यह यह आपके चाहँच है तो आपको यहां पर चाहँचर prick right विखिचा viltu उनुल एक में एक जोड़ेंगे तो दो और बटा में क्या है छे है और छे से 24 24 बर में और हमारा और सत्त और जिसको इंग्लिस में कहते हैं कर रहेज का बहली कैतना आगा चार और यही इस कोष्टन का यानि पहले क्षटन का फाइनल आंसर हुआ आपको सबसे पहले अंगों का यो करना है जो भी नमबर्स दिया रहेगा उसको सब सको भी जोड़ना हिए और इस दिवाइट कर देना हिए जोबी नमबरॉ यानि जितिने नमबर हेएट आपका एबरेज निकल जाएगा तो आएए एक और दूसरा question देखते हैं जो कि बहुत ही महतवपूर है और इस question में आपको थोड़ा सा समझना है बहुत ही आसान तरीका से आपको बताने का प्रयास कर रहा है तो देखिए हमारा question क्या है 0.3.2 इन सबहें क्या करना एबरेज निकालना है औसत निकालना है तो वही फरमूला हम यूज करेंगे औसता ओसत वराबर फरमूला क्या होता है अंको का योग और बाटा में अंको का शंक्या यह होता है हमारा फर्मूला अब अंको का योग कीजिए देखिए हमारा अंक कौन कौन सा है 0.3 प्लस 0.03 0.03 0.03 प्लस 0.03 प्लस 0.03 प्लस 3.0 यहां पर है जरूला है अब यहांपर देखिए जो भी हमने अंक की यहां पर था सबखो puisque यहां पर लिख लिए अब क्या है अंको का संख्या तो सबसे पहले एक लाइन किजिएंगे और अंको के संख्या कितना है दख़िए एक दो तीन चार है और देखिए करना क्या है इन सभी को पहले जोड़ना है तो चलिए इसको जोड़ लेते हैं देखिए 0 तुसमालो 3 में प्लस करना है 0.03 फिर इसी प्लस करना है है ुझ सबसे पहले लगा चाहिए जीरो घ्रों गतर को आ옹 के साम जोड़ेता एंक यहां पर जोड़ लेते हैं किया है है भी 003 है और जी अभ्यव 23 2 सबसे पहले हैं 0 003 उसमें को अबंडत क्या चाहिए तो YUMBE, अब इसको जोड देना है तो देखें यहां पर 0, 0 तो दそんな अब इसको जोड देना है तो देखें यहां पर दाईने तरफ जोड़ेंगे तीन में जीरो जोड़ेंगे तो आपका तीन होगा तीन में तीन जोड़ेंगे और जीरो जोड़ेंगे तो आपका तीन तीन यहां पर छे होगा दस्मलोग किसाने दस्मलोग होगा जीरो में जीरो जोड़ेंगे उसमें तीन जोड़ेंगे फिर जीरो जोड़ेंगे तो आपक 9-3 और बट्टामें फोर आ गया यहां पर व्यापका अन्सर हो सकता है या आप चाहे तो झाल कि yemखे यहां पर जो है थीरे द्समव ख्लता एना तो आपको करना क्या है देखे थीणी और 6-3 लिख लेना है लिख लेना लिख ले क्या करना है यहा Ama बलब और दकानोगे दो संहेंगी था तो हम क्या करेंगे चार क्योंफर और दो कर देंगे और यह एपका आंसर हो जाएगा नेत्य स्काश लिए यहां पर पर जो था में आद 10 को कन यह निए 10 को 2 कर दिया आपका ओसकता है और यह भी हो सकता तो आय होपकी इस वीडियो के माध्यम से आपको एब्रेज निकालना यहां पर आ गया होगा जो भी मैंने फर्मूला बताया है बहुत ही असान फर्मूला है इसको आप याद कर लिजेगा यह नहीं व्याद करेंगे तो करना क्या है जो भी संख्या उसको जोड़ देना है और जो भी संख्य वीडियो में तब तक लिए टेक केर बाई बाई धन्यवाद